Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 2nd of May 2024. तो गाइस आज है तारीख 2 मई 2024 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है स्पेन को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2021 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, नेशनल लेवल पर कौन सा वो मंत्रालय है जो कि एंश्योर करता है कि scheduled tribes and other tradition forest dwellers recognition of forest right act 2006 अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट हो। तो option number A ministry of environment forest and climate change, या option number B ministry of Panchayati Raj, या option number C ministry of rural development, या option number D ministry of tribal affairs. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। आज के The Hindu अखबार में पेज नंबर 14 पर भी ये आर्टिकल प्रेजेंट है, जिसको हम जीएस पेपर नंबर 3 डिफेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़ने वाले हैं। हो क्या रहा है दोस्तों, चाइना का तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर जिसका नाम है फुजियान, तो ये अपने पहले सी ट्रायल पर दोस्तों उतर चुका है और ये कहीं ना कहीं चाइना के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अचीवमेंट देखने को मिल रहा है। अब पहला क्वेश्चन यहाँ पर आता है, सर ये एयरक्राफ्ट कैरियर होता क्या है? दोस्तों एक फोटो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, एक बड़ा सा जहाज, उसके आसपास छोटे छोटे जहाज भी चल रहे होंगे, लेकिन एक बड़ा सा जहाज जिसके ऊपर कई सारे हेलीकॉप्टर, विमान, ये सब कुछ यहाँ पे रखा हुआ है। तो जो हमारे एयरक्राफ्ट्स होते हैं उन एयरक्राफ्ट्स को कैरी करने वाला जो बड़े साइज का जहाज होता है उसी को हम बोलते हैं एयरक्राफ्ट कैरियर। जैसे एक फोटो आप यहाँ पर देख पाओगे, ये एआई का इमेज है, बट ये आपको एक रियल इमेज देखने को मिलेगा। ये पर्टिकुलर एक एयरक्राफ्ट कैरियर है, देख पा रहे हो, एक ह्यूज साइज का है, हेलीकॉप्टर ऊपर खड़ा हुआ है, है ना। यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, इधर आपको जो हमारे फाइटर जेट्स हैं वो खड़े हुए देखने को मिलेंगे।
और ऐसे कई सारे फाइटर जेट्स, कई सारे जो हमारे विमान हैं वो इस पर खड़े हो सकते हैं, जैसे लाइन से यहाँ पर भी खड़े हैं, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो क्या होता है, ये बड़ा सा जहाज़ इनको कैरी करने का काम करता है, जिसको बोलते हैं एयरक्राफ्ट कैरियर। तो कहीं पर भी समुद्र के बीचों बीच में कहीं पर कोई पर्टिकुलर इशू क्रिएट हुआ है, है ना, तो उस दौरान यहाँ पर ये बड़ा सा जहाज़ हमारा जाएगा अपने एयरक्राफ्ट फाइटर जेट्स को लेकर, और ये फिर फाइटर जेट्स इसी पे से उड़ान भरकर क्या करेंगे, वहाँ पे जो भी इश्यूज होंगे उन इश्यूज़ को रिजॉल्व करने का काम करेंगे। जो भी किसी भी पर्टिकुलर कंट्री के साथ में अगर कोई विवाद क्रिएट होता है तो उसमें भी यहाँ पर ये इस तरीके से एक बहुत बड़ी हेल्प जो है वो प्रोवाइड करवाते हैं। अब दोस्तों जो ये एयरक्राफ्ट कैरियर हैं ये हर एक देश के पास में नहीं है, कुछ देशों के पास में है और कुछ देशों के पास में भी दो तीन दो तीन करके हैं। यूएस है जिसके पास में बहुत सारे एयरक्राफ्ट कैरियर्स प्रेजेंट हैं। जैसे अगर हम लोग बात करेंगे इंडिया की, तो भारत के पास में आपको पता है कि दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं। एक है हमारा आईएनएस विक्रांत, है ना, आपको पता होगा, और दूसरा दोस्तों है आईएनएस विक्रमादित्य, ठीक है। तीसरा जो एयरक्राफ्ट कैरियर है उसके ऊपर काम चल रहा है, उसको बनाया जा रहा है, जैसे मैंने आपको अभी थोड़े दिनों पहले एक आर्टिकल में बताया भी था, और बताया जा रहा है कि एक पॉसिबिलिटी है कि उसका नाम आईएनएस विशाल हो सकता है। कंफर्म नहीं है बट एक पॉसिबिलिटी यहाँ पर बताई जा रही है। तो अभी फिलहाल हमारे पास में केवल दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स प्रेजेंट हैं। उसी प्रकार से चाइना के पास में भी केवल दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो कि पूरी तरह से रेडी हैं। लेकिन अब आप कह सकते हो तीसरा भी उन्होंने रेडी कर लिया है और तीसरा सी ट्रायल पर उतार दिया है। और जो तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर है उसका नाम क्या दिया गया है, ध्यान रखिएगा, फुजियान नाम है इसका। क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में फुजियान नाम की चीज़ न्यूज़ में देखने को मिली है, ये क्या है? तो एक प्रकार का चाइना का एयरक्राफ्ट कैरियर है। ये तीसरा है, तो यानी पहले और दूसरे कौन कौन से हैं? तो पहला यहाँ पर आप देख पाओगे वो है लियाओनिंग और दूसरा है शानदोंग। तो ये दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स ऑलरेडी चाइना के पास में प्रेजेंट हैं। ये जो नया वाला है दोस्तों, इसमें एक स्पेशल एबिलिटी भी है। उस स्पेशल एबिलिटी को अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। अब अगर आप देखोगे दुनिया में सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर किसके पास में है, तो दोस्तों वो यूएसए है। अमेरिका के पास में आज तक का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर है, बड़े साइज का, जिसका नाम है यूएसएस जेराल्ड आर फोर्ड। इसका जो डिस्प्लेसमेंट वेट है, टोटल वजन लगभग एक लाख टन्स के आसपास है। लेंथ है 333 मीटर्स। इसकी कैपेसिटी यह है कि 80 एयरक्राफ्ट्स अपने ऊपर रखकर ये कैरी कर सकता है। तो आप इससे ही इमेजिन कर सकते हो एक बहुत ही ह्यूज साइज का ये पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट कैरियर है। तो सबसे बड़ा यही है। फिर उसके बाद में आप देख पाओगे चाइना का है, जिसमें इसके पास में 50 एयरक्राफ्ट की कैपेसिटी देखने को मिलती है। रशिया का भी है यहाँ पर। फिर उसके बाद में यूएसए का है, सॉरी यूके का है, क्वीन एलिजाबेथ के नाम पर यहाँ पर एक एयरक्राफ्ट कैरियर देखने को मिलेगा जिसपे 40 एयरक्राफ्ट की कैपेसिटी है। भारत के पास में आईएनएस विक्रमादित्य है जिसकी कैपेसिटी 30 एयरक्राफ्ट कैरियर, 30 एयरक्राफ्ट्स की है। अभी ये बढ़ती बढ़ती चली गई है, है ना, आईएनएस विक्रांत के अंदर में।
तो इस तरीके से यहाँ पर कुछ आ, कह सकते हो कि कंट्रीज़ के जो सबसे पॉपुलर एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं उनके नाम यहाँ पर दिए गए हैं। अब सवाल यह है कि चाइना ने ये जो नाम चुना है फुजान, ये फुजियान क्यों चुना है? तो फुजियान जो दोस्तों नाम है ये चाइना के ईस्टर्न कोस्टल प्रोविंस का है। सपोज ये चाइना का मैप है, चाइना का यहाँ पर जो ये पर्टिकुलर ईस्टर्न साइड दोस्तों, यहीं पर एक छोटा सा जगह है जिसका नाम है फुजियान, जो कि ताइवान के पास में है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। बाकी जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, चाइना के पास में ऑलरेडी जो दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स है, शानदोंग ये 2019 में आया था और दूसरा है लियोनिंग, ये बेसिकली यहाँ पर इन्होंने सेकेंड हैंड परचेज किया था यूक्रेन से 1998 में। ठीक है, और अब टाइप 003 वाला जो कैरियर है वो रेडी हो गया है, अभी ट्रायल पर चल रहा है, जैसा जिसके बारे में हम अभी डिस्कशन कर ही रहे हैं। अब दोस्तों फुजियान के बारे में कुछ स्पेसिफिक डिटेल्स को पढ़ लेते हैं, वो इंपॉर्टेंट है। जैसे इस फुजियान का जो टोटल डिस्प्लेसमेंट वेट है वो है 80,000 टन्स के आसपास का, यानी चाइना में जो ऑलरेडी ये कैरियर्स प्रेजेंट हैं उनसे तो ज़्यादा ही हैवी आपको ये देखने को मिल जाएगा। ठीक है, उसके अलावा यूएसए अभी भी आगे है, आपको पता है। बाकी दोस्तों ये जो फुजियान है इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ नज़र आई है, EMALS नाम की जो टेक्नोलॉजी है दोस्तों, इसको यहाँ पर लॉन्च किया हुआ है। यानी ये जो लेटेस्ट एयरक्राफ्ट चाइना ने लॉन्च किया है इसमें EMALS, ये वो टेक्नोलॉजी है जिसको सबसे पहले यूएस की नेवी ने डेवलप किया था, अभी चाइना इसका यूज़ कर रहा है। अब ये टेक्नोलॉजी क्या है, इसकी full form electromagnetic aircraft launch system. अभी मैं आपको बहुत डिटेल से समझाऊंगा, इसको ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस बन सकते हैं आपसे, है ना। चलिए अब आगे बात करते हैं। अब बात दोस्तों यहाँ पर यह है कि जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स होते हैं वो भी दो प्रकार के होते हैं। दो प्रकार, देखो एक प्रकार तो ये वाला होता है और दूसरा प्रकार यहाँ पर आप देख पाओगे, ये वाला फोटो आपको दिख रहा होगा, ये वाला होता है। कहोगे दोनों में फ़र्क क्या है, दोनों बड़े जहाज जहाज़ हैं, इस तरीके से यहाँ पे हमें ये ट्रैक दिख रहा है, इसमें भी है, तो फ़र्क क्या है दोस्तों? फ़र्क है यहाँ पर इसकी आगे के डिज़ाइन का, या इसकी नोज़ कह सकते हो। तो यहाँ पर ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है दोस्तों, इसकी नाक जो है वो काफ़ी उठी हुई है, आपको दिख रहा होगा, है ना, ये थोड़ा सा कर्व शेप यहाँ पर दिया गया है। और इस वाले का एयरक्राफ्ट कैरियर का ये बिल्कुल फ्लैट है। और चाइना ने जो अभी डेवलप किया है दोस्तों वो भी फ्लैट है, आगे से ध्यान रखिएगा। और भारत के पास में जो दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स प्रेजेंट है उन दोनों की नाक यहाँ पर उठी हुई है। रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि जब हमें अपना फाइटर जेट सपोज यहाँ पर एयरक्राफ्ट हमें यहाँ से अगर लॉन्च करना है, लॉन्च मतलब उसको उड़ाना है, तो दोस्तों उसको इतना रनवे नहीं मिलता, क्योंकि सिंपल सी बात है यार, ये देखो भाई आप यहाँ पे फाइटर जेट रख रहे हो, अब फाइटर जेट को यहाँ पे इतनी जगह नहीं मिल रही है उड़ान भरने के लिए जितनी जगह उसको ज़मीन पे मिलती है, क्योंकि इनको एक लंबे रनवे की रिक्वायरमेंट होती है, उतना लंबा दौड़ने के बाद में उड़ान भरता है ये। और यहाँ पे एक छोटा सा रास्ता मिल रहा है, इतने में यहाँ पर इन्हें उड़ान भरना है।
तो कहोगे इतने में तो फिर भी कुछ नहीं होगा, ये उठाने से कोई फायदा है क्या? देखो इतने से कुछ नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर एक और टेक्नोलॉजी ऐड की जाती है, आपको मैं बताऊंगा। लेकिन फिलहाल यहाँ पर ये जो आगे उठा हुआ है ना, इससे क्या होगा, सीधा यहाँ पर ये बहुत तेजी से आएगा और इसके सहारे काफ़ी ऊपर उठ जाएगा। अगर ये फ्लैट होगा तो फ्लैट यहाँ पर क्या होगा, सीधा सीधा जाएगा, जिससे यहाँ पर चांसेस होंगे कि वो नीचे गिर जाए। कई आपने ट्रायल्स यूट्यूब पर देखे होंगे। तो यहाँ पर स्पीड दी जाएगी इसको, जिसके बेसिस पर यहाँ पर आगे ये दिया गया है जिससे ये ऊपर उठ जाए और प्रॉपर तरीके से यहाँ पे उड़ान भर पाए, कोई एक्सीडेंट यहाँ पे नजर ना आए। समझ गए? तो ये जो पर्टिकुलर सिचुएशन है ये मैंने आपको बताया, यूएस के पास में जो, सॉरी चाइना के पास में जो दो ऑलरेडी कैरियर्स प्रेजेंट हैं उन दोनों में ये आगे उठा हुआ है। भारत के पास में भी जो दो प्रेजेंट है उनमें भी आगे उठा हुआ है। लेकिन चाइना का जो नया वाला कैरियर है दोस्तों, उसमें आगे ये फ्लैट है, ये उठा हुआ नहीं है। ठीक है, ये फ्लैट टॉप फ्लाइट डेक आप कह सकते हो इसको यहाँ पर बोलते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट है, ये सीधा है, ये कोई यहाँ पर ऊपर उठा वाला नहीं है। अब सवाल यह है कि ये सीधा है तो इस पे से लॉन्च कैसे होगा? अगर हमें एयरक्राफ्ट अपना लॉन्च करना है तो वो सीधा आएगा, वो लॉन्च कैसे होगा? सीधा सीधा निकल जाएगा, गिरने के चांसेस होंगे, क्योंकि अभी आपने ही तो बोला उसको इतनी स्पीड मिल नहीं पाएगी जगह, फिर भी मतलब बड़ा जहाज़ है फिर भी इतना बड़ा नहीं है कि उसको कह सकते हो कि एक रनअवे प्रोवाइड करवा सके हमारे जेट को, हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर को, सॉरी हमारे एयरक्राफ्ट को। तो क्या होता है इसके लिए? इसके लिए एक टेक्नोलॉजी यहाँ पर यूज़ की जाती है। उस टेक्नोलॉजी का नाम दोस्तों यहाँ पर क्या है, EMALS। ठीक है, ये एक प्रकार का कैटापुल्ट सिस्टम है। ये कैटापुल्ट सिस्टम जो है ये हमारे एयरक्राफ्ट को एक्स्ट्रा पुश प्रोवाइड करवाता है, बहुत तेजी से ढकेलता है कि इसको प्रॉपर स्पीड मिल जाए जितनी इसको ज़रूरत होती है। समझ गए? अब दोस्तों यहाँ पर ये देखोगे चाइना का जो फुजियान है वो इस तरीके से यहाँ पे हमको नज़र आता है, और ये कहीं ना कहीं एक कन्वेंशनली पावर्ड वाला एयरक्राफ्ट कैरियर है, न्यूक्लियर वाला नहीं है। दूसरा चाइना का जो शानदोंग वाला है, ये है शानदोंग वाला, इसमें देखो आगे उठा हुआ है, और ये लियानोनिंग लियानोइंग है, ये भी आगे उठा हुआ है, जबकि जो ये नया वाला है ये आगे से फ्लैट है। अब आगे आते हैं, अब ये जानते हैं ये जो पर्टिकुलर सिस्टम आप बता रहे थे कैटापुल्ट सिस्टम, ये क्या है? तो दोस्तों कैटापुल्ट सिस्टम में भी जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स उसमें दो प्रकार के सिस्टम होते हैं, एक होते हैं कैटाबॉर और एक होता है सेटोबार, सेटबॉर। अभी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो होता यह है कि जो कैटापुल्ट सिस्टम है इस तरीके से यहाँ पर फिक्स किया जाता है। ठीक है, ये देखो उड़ता हुआ आ रहा है एयरक्राफ्ट कैरियर नीचे से, तो इसमें यहाँ पर फिक्स किया जाता है कहाँ पर, हमारे कैरियर में। ठीक है, ये नीचे की साइड में इसके नीचे यहाँ पर लगा दिया जाएगा कुछ इस प्रकार से। ठीक है, अब हमारे जेट का जो आगे वाला टायर है वो इसमें फंसा दिया है, ये आप देख पा रहे हो, ये नीचे से अलग से इक्विपमेंट लगाया गया है।
अब ये क्या करेगा, तेज़ी से आगे बढ़ेगा, तेज़ी से पुश करेगा, तो एयरक्राफ्ट कैरियर को जो स्पीड ज़मीन पे मिलती थी वो स्पीड यहाँ पे मिल जाएगी, यानी जितना इनको रिक्वायरमेंट होता है टेक ऑफ करने के लिए। तो अब बड़ा जो रनवे है वो नहीं चाहिए इन्हें, छोटे एरिया में ही तेज़ी स्पीड से उड़ान भर जाएगा और सीधा ऊपर निकल जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर यूज़ की गई है एज अ कैटापल्ट सिस्टम। ये तेज़ी से जाएगा और आगे जाके पुश कर देगा बहुत तेज़ी से और ये सीधा यहाँ पे उड़ान भर लेगा अपना फाइटर जेट। समझ गए? तो ये है दोस्तों कैटापल्ट सिस्टम। आई होप आपको इसके बारे में बढ़िया तरीके से क्लैरिटी मिल चुकी है। अब जो कैटापल्ट सिस्टम है ये भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्टीम पावर वाला और दूसरा होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वन। ठीक है, ये दोनों अलग अलग आपको यहाँ पर नजर आएंगे। स्टीम पावर में स्टीम का यूज़ किया जाता है उस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट को आगे पुश करने के लिए, और जो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये ज़्यादा रिलायबल माना जाता है, ज़्यादा कह सकता हूँ मजबूत, ज़्यादा विश्वसनीय, इसमें मेंटेनेंस की भी कम ज़रूरत पड़ती है, एनर्जी एफिशिएंट है, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है। ज़्यादा पावरफुल जो है EMALS वाला आपको यहाँ पे नज़र आएगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब सवाल यह है कि चाइना के लिए ये जो एयरक्राफ्ट नया वाला आया है इसका इंपॉर्टेंस क्या है। सबसे पहली चीज़, चाइना के पास में साउथ चाइना सी है, है ना, उसको क्लेम करता है, और भी कई सारे रीजन्स आपको देखने को मिलेंगे, तो उसी में ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं वो इस तरीके से एयरक्राफ्ट को डेवलप कर रहे हैं। अब यहाँ पर इंडिया का स्टेटस क्या है ज़रा ये भी जान लेते हैं। तो दोस्तों 2017 में ये इंडिया का स्टेटस नहीं, मतलब इंडिया के पास में दो कैरियर्स है, ये तो आपको पता है, उनके बारे में काफ़ी डिटेल से ऑलरेडी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। बात यहाँ पर है ये EMALS के बारे में। तो 2017 में अमेरिका ने ये जो EMALS वाली कैटापल्ट सिस्टम वाली जो टेक्नोलॉजी है दोस्तों, ये इंडिया को प्रोवाइड करवाई थी। ठीक है, ये टेक्नोलॉजी यूएस की डिफेंस कंपनी जिसका नाम है जनरल एटॉमिक्स एरोनॉटिक्स सिस्टम के थ्रू यहाँ पर डेवलप की गई थी, तो उन्होंने यहाँ पर हमको प्रोवाइड करवाया, लेकिन इंडिया दोस्तों यहाँ पर इसको इंस्टॉल नहीं कर पाया। ठीक है, नेवी ने ये जो प्लान है वो ड्रॉप कर दिया बजट के इश्यूज की वजह से। अब क्या होता है, हमारी खुद की जो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है बेंगलुरु के अंदर में, वो अभी इस प्रकार के EMLS मॉडल के ऊपर काम कर रही है, जिसको यहाँ पर टेस्ट किया जाएगा आने वाले समय पर इंडियन वॉरशिप्स के अंदर में। ठीक है, आने वाले समय पर इस प्रकार की जो टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पर टेस्ट हम लोग भी करने वाले हैं। आई होप आपको बढ़िया तरीके से पूरा मामला समझ में आ चुका है। तो उसमें कुछ बेसिक फैक्ट्स भी हैं जो प्रीलिम्स के लिए रिलेवेंट है, प्लीज़ ध्यान रखिएगा। नव आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह मिल जाते हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ पर दिखाया, जो भी डेटा आपको ये दिख रहा है ये हमारे आर्टिकल से हटकर है। ये सभी डेटा, ये जो प्रॉपर नोट्स दोस्तों, ये आपको एक पीडीएफ में कंपाइल करके दिए जाते हैं। डेली बेसिस पे वो सारे के सारे पीडीएफ्स आपके अपलोड होते हैं इस ग्रुप के अंदर में। ठीक है, और जो पीडीएफ है ये हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में मिलता है, प्लस आपका यहाँ पे सारा का सारा कॉन्टेंट सिक्योर हो जाता है। ठीक है, आप इधर उधर पीडीएफ डाउनलोड करोगे, उसको स्टोर करके रखोगे, कब तक मैनेज करोगे Current Affairs के पीडीएफ, क्योंकि यहाँ पे बात है Current Affairs की, तो UPSC के लिए दो साल के आपने Current Affairs कवर करना है।
तो सारा डेटा को सिक्योर करके यहाँ पर इस ग्रुप में प्रोवाइड करवाया जाता है, ठीक है। और ग्रुप को ज्वाइन करने का जो दोस्तों यहाँ पर फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access, या जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप इतने अमाउंट में ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। और गारंटी है कुछ दिनों बाद आपका अमाउंट रिकवर हो जाएगा, लेकिन बेनिफिट्स फिर भी मिलते रहेंगे। अब सवाल है ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है। नीचे व्हाट्सएप का एक नंबर आपको ये दिया गया है, इस पर मैसेज कर दीजिए, I want to join this group, इस प्रकार का कोई मैसेज कर देना, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर लेना कि मुझे किस तरीके से फ़ायदे होंगे, तो अपने आप को पूरी तरह से सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मेक श्योर क्या करो यार, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। 5000 लाइक्स का हमारा टारगेट है जिसको प्लीज़ आप सभी लोग सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। आज के अखबार में ही पेज नंबर वन पर ये आर्टिकल प्रेजेंट है जिसको हम जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी के साथ में लिंक करने वाले हैं। तो दोस्तों बात हो रही है जीएसटी कलेक्शंस के बारे में। तो जीएसटी कलेक्शन में एक ताबड़तोड़ कलेक्शन यहाँ पर देखने को मिला है अप्रैल के महीने में, क्योंकि जैसे मैं कल भी आपको बोल चुका था कि अभी हम नए महीने में एंटर कर चुके हैं, मई का महीना है, तो पुराने महीने का सारा डेटा आएगा, इन्फ्लेशन कितना रहा, इंडस्ट्रियल ग्रोथ कितनी रही, जीएसटी का कलेक्शन कितना हुआ। तो उसी बेसिस पर यहाँ पे बोला गया कि लास्ट मंथ में अगर हम देखें तो अप्रैल का जीएसटी रेवेन्यू अभी तक का हाईएस्ट है, अभी तक का एक ताबड़तोड़ रेवेन्यू जनरेट हुआ है। अगर आप इसको अप्रैल 2022 से भी कंपेयर करोगे या 2023 से भी कंपेयर करोगे तो अब की बार का रेवेन्यू या जीएसटी जो है ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिली है। कितनी हुई है? तो अप्रैल का जो टोटल जीएसटी है दोस्तों वो 2.1 लाख करोड़ रुपया यहाँ पर एक नए रिकॉर्ड के तौर पर देखने को मिला। और आपको पता है जब जीएसटी 2017 में लेकर आई गई थी तो मेन टारगेट ये था कि हर महीने कम से कम एक लाख करोड़ के आसपास का जो ये टैक्स है वो जनरेट होता रहे, लेकिन अब की बार रिकॉर्ड तोड़ 2.1 लाख करोड़ का यहाँ पर एक नया रिकॉर्ड यहाँ पर हिट होता हुआ नजर आया है, जिसके बेसिस पर जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो स्टेटमेंट देती हैं कि जो ये हाई टैक्स कलेक्शन हुआ है, जब टैक्स कलेक्शन बढ़ता है और यहाँ पर तो सीधा 12.4% की ग्रोथ हुई है पिछले साल के कंपैरिजन में। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारे इकॉनमी में जो मोमेंटम चल रहा है इस समय पर वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत है। स्ट्रांग मोमेंटम के कारण है एक बहुत बड़ा टैक्स कलेक्शन देखने को मिला है, टैक्स पेमेंट आया है, ये यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया। चलिए अब होता क्या है, एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से बात करेंगे तो ये डेटा हर महीने रिलीज होता है, तो हर महीने रिलीज होगा तो एग्जाम के लिए ध्यान रखना है, इसमें कुछ कुछ भी नहीं ध्यान रखना, प्लीज आप लोग टाइम वेस्ट मत कीजिएगा ये नंबर्स वगैरह ध्यान रखने के लिए, क्योंकि ये नंबर्स वगैरह आपसे नहीं पूछे जाते हैं।
जब भी इकोनॉमी में कोई क्वेश्चन बनते हैं तो डायरेक्टली यहाँ पर आपसे कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो ये नंबर हर महीने आते हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं, इनको साइड कीजिए। कुछ पढ़ना है तो जीएसटी के बारे में बेसिक डिटेल्स पढ़ के जाना, वो आपको थोड़ा हेल्प करेंगे। जैसे जैसे अगर आप देखोगे जीएसटी एग्जैक्टली है क्या यार, ये आपका गुड्स एंड सर्विस टैक्स है। अब सवाल यह है कि अगर मैं आपसे पूछूं ये डायरेक्ट टैक्स है या इनडायरेक्ट टैक्स है, तो ये कौन सा टैक्स है दोस्तों? ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। यहाँ पे जो कस्टमर है वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे नहीं कर रहे हैं। जैसे डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, कस्टमर डायरेक्टली सरकार को पे करता है, फॉर एग्जाम्पल जैसे आपका इनकम टैक्स। लेकिन ये जो जीएसटी है ये हर एक प्रोडक्ट पर हम दे रहे हैं, तो ये डायरेक्टली गवर्नमेंट को नहीं दी जा रही है और हर कोई व्यक्ति यहाँ पर पे कर रहा है जो भी यहाँ पर चीज़ों को परचेज कर रहा है। आपको पता ही होगा जीएसटी लाई गई थी 2017 में, 1 जुलाई से यहाँ पर इसको लागू किया गया था, वन नेशन वन टैक्स के माध्यम से इसको लागू किया गया हमारे संविधान के अंदर में 101st अमेंडमेंट करने के बाद में, इस संशोधन के बाद में। और क्या जीएसटी से पहले कोई टैक्स नहीं था? ये नई चीज़ 2016-17 में लेकर आई गई थी क्या? ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। जीएसटी जब था नहीं था तो उससे पहले अलग अलग प्रकार के टैक्सेस लगते थे, जैसे आपको पता होगा service tax, value added tax जिसको वैट बोलते हैं, एक्साइज या दूसरे प्रकार के टैक्स भी दोस्तों लगा करते थे। ये सभी टैक्सेस को खत्म कर दिया गया और इसकी जगह केवल एक टैक्स बनाया गया जिसका नाम, जिसको नाम दिया गया जीएसटी। इसी वजह से हम इसको नाम देते हैं वन नेशन वन टैक्स। सारे टैक्स खत्म करके एक ही टैक्स को यहाँ पर रखा गया। और जीएसटी में भी दोस्तों यहाँ पे आपके अलग अलग प्रकार देखने को मिलते हैं। जैसे आपका एक होता है एसजीएसटी, पता है ना, state goods and service tax. एक होता है यहाँ पर आपका सीजीएसटी यानी कि central goods and service tax, और एक होता है आईजीएसटी जो होता है आपका integrated goods and service tax, जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट्स पर लगाया जाता है। अब देखो ये जो 2.1 लाख करोड़ का पूरा रेवेन्यू जनरेट हुआ है जीएसटी का, उसमें हमारा सीजीएसटी कितना है, एसजीएसटी कितना है, आईजीएसटी कितना है, वो यहाँ पर डिटेल शेयर की गई है। ये अलग अलग नंबर्स है, जैसे मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ कि इस पर ध्यान आपने नहीं देना है। अब सवाल आपका यह है कि मान लो यहाँ पर कोई पर्टिकुलर चीज़ है जिसके ऊपर जीएसटी को लागू करना है या कोई चीज़ है जिसके ऊपर से जीएसटी हटानी है, ये सारा डिसीजन कौन लेता है? ये सब डिसीजन लेता है आपका जीएसटी काउंसिल। पता है ना, हमारे संविधान के अंदर में इसके बारे में जिक्र किया गया है। संविधान में कहाँ पे किया गया है? तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में दोस्तों आर्टिकल नंबर 279 ए, कौन सा आर्टिकल नंबर 279 ए जो है हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो डायरेक्टली हमारे भारत के प्रेसिडेंट राष्ट्रपति को ये पावर देता है कि वो एक जॉइंट फोरम बना सकते हैं, एक मंच बना सकते हैं जहां पर सेंटर एंड स्टेट्स दोनों मिलकर जीएसटी काउंसिल की बैठक करेंगे। और वो जो जीएसटी काउंसिल की बैठक होती है उसमें हमारे सबसे पहले यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट होंगे, ठीक है। अब यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर वो बेसिकली चेयरमैन भी होते हैं या चेयरपर्सन कह सकते हैं हम, स्पेशली चेयरपर्सन होते हैं इस पर्टिकुलर काउंसिल के। जैसे आज के समय पर निर्मला सीतारमन जी, आपको पता है फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो यहाँ पर जीएसटी काउंसिल के चेयरपर्सन भी हैं। उसके अलावा जो हमारे स्टेट के यूनियन मिनिस्टर होते हैं वो भी यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं जो फाइनेंस के अंदर में है।
है ना। तो ऐसे यहाँ पे कई सारे मेंबर्स होते हैं दोस्तों। फिर minister in charge of finance देखने को मिलेंगे, कुछ और मेंबर्स यहाँ पर होते हैं जो स्टेट गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है। ये सभी लोग यहाँ पर इस काउंसिल में प्रेजेंट होते हैं और फिर मिलकर डिसाइड करते हैं भैया किस चीज़ के ऊपर जीएसटी बढ़ानी है, कम करनी है, किस पे लगानी है, समझ गए। तो जीएसटी काउंसिल अभी तक की एक सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी है जिसका मेन काम है कि भाई रिकमेंडेशन देना गवर्नमेंट को, हमारी केंद्र सरकार को, राज्य सरकार को जीएसटी को लेकर, भाई क्या चीज़ हटानी है, क्या चीज़ लगानी है, जैसे मैंने आपको बताया। अब सवाल यहाँ पर एक और आता है कि भाई जीएसटी को लेकर मान लो किसी के साथ में विवाद हो गया, कोई डिस्प्यूट हो गया किसी पर्टिकुलर बिजनेस के अंदर भी, तो वो वाले केसेस कहाँ जाएंगे, क्या कोर्ट में जाएंगे? तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको पता होगा हमने जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल बना रखा है, ट्राइब्यूनल जो कि कोर्ट की तरह ही वर्क करता है। अब ये अपीलेट ट्राइब्यूनल क्या है दोस्तों? तो जो हमारा सीजीएसटी है, central goods and service tax, इसका जो प्रॉपर एक्ट है सीजीएसटी एक्ट, ये हमारी केंद्र सरकार को यानी सेंट्रल गवर्नमेंट को सीधा पावर देता है कि वो क्या करें, वो यहाँ पर एक जीएसटी जो अपीलेट ट्राइब्यूनल है उसको यहाँ पर क्रिएट करें, समझ गए। अब मतलब ये भी रिकमेंडेशन इसमें जीएसटी काउंसिल का भी होता है, उस बेसिस पर यहाँ पर अपीलेट ट्राइब्यूनल बनाया जाता है जिसको नाम दिया गया है जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल। ये वो पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म होता है जहां पर अपील की जाती है। मान लो कोई पर्टिकुलर डिस्प्यूट हो चुका है केंद्र सरकार राज्य सरकार के बीच में टैक्सेस को लेकर, तो वो जो अपील है वो यहाँ पर कह सकते हो कोर्ट में जाती है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपने अपील करवानी है आगे कि भाई आप संतुष्ट नहीं हो, तो जो सेकंड अपील है वो दोस्तों इसके अंदर में हो जाती है, ठीक है। यानी जो हमारी अपीलेट अथॉरिटी है सीजीएसटी एक्ट्स के अंदर में, अगर उनके ऑर्डर्स आ चुके हैं उन ऑर्डर्स के अगेंस्ट में आपने अपील करनी है तो आप जीएसटी अपीलेट ट्राइब्यूनल में अपील कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर इसका नाम ही अपीलेट ट्राइब्यूनल आगे लगाया गया है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं, मैंने आपको मतलब शॉर्ट फॉर्म में, मतलब ये कई बार मैंने आपको पढ़ा चुका हूँ ना, तो ऐसे यहाँ पर आपको मोटा मोटा पढ़ा दिया है, सीधा सीधा रिवाइज भी करवा दिया है कि क्या क्या चीज़ें कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट है। आई होप आपको एक क्लैरिटी मिली हुई है और इन चीज़ों को याद रखोगे। बेसिक चीज़ें हैं यार, कई बार वन डे एग्जामिनेशन पूछ ली जाती है। जब नया नया जीएसटी आया था तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे गए थे, आपको याद भी होंगे अलग अलग प्रकार के एग्जामिनेशन में। चलिए आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। अच्छा ये बताइए कि जो जीएसटी है ये पेट्रोल के ऊपर लगती है या नहीं? क्यों नहीं लगती? अगर नहीं लगती तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, लगती है तो क्या रीज़न है, ज़रा बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, मतलब इसमें कुछ है ही नहीं यार, है ना। तो नीचे आप अपना जो पूरा स्टेटमेंट है वो देना है, उसको यहाँ पर अप्रूव करना है कि हाँ लगती है तो क्यों और नहीं लगती है तो क्यों नहीं लगती। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की। जो हमारा पेज नंबर 12 है वहाँ पर एक आर्टिकल प्रेजेंट है जिसको आप GS paper number 2 international relations के साथ में लिंक कर पाओगे। हुआ क्या है दोस्तों, Russia as a important country के तौर पर देखने को मिला रशिया यूक्रेन के वॉर के बाद में।
अब होता क्या है, वॉर के बाद में रशिया के ऊपर इतने सारे सैंक्शंस लगाए गए वेस्टर्न कंट्रीज़ के थ्रू कि रशिया पूरी तरह से बिखरने लगा। उसके बेसिस पर इन्होंने बहुत सारा जो अपना कच्चा तेल है, आपको पता होगा जो कच्चा तेल है वो केवल अरब कंट्रीज़ के पास में नहीं है, वेस्टर्न कंट्रीज़ यूएसए के पास में भी है, उसके अलावा रशिया के पास में भी ये कच्चा तेल प्रेजेंट है। तो रशिया से इंडिया ने बहुत सारा कच्चा तेल खरीदा और बोला जा रहा है जो हमारे प्राइवेट रिफाइनर्स हैं, प्राइवेट रिफाइनर्स में जो रिलायंस इंडस्ट्री है दोस्तों, और भी बहुत सारे प्राइवेट रिफाइनर्स हैं, उन्होंने रशिया से लास्ट मंथ बहुत सारा कच्चा तेल परचेज किया है। और जो अप्रैल में कच्चा तेल परचेज किया गया है वो पिछले 12 महीनों में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है। और ये चीज़ रशिया के लिए फ़ायदेमंद है, उनको भी यहाँ पर थोड़ा सा अमाउंट मिलेगा, रेवेन्यू जनरेशन होगा, जिससे इकॉनमी को स्टेबल बना के रख सकेंगे, क्योंकि सैंक्शंस ऑलरेडी हैं, डॉलर्स वगैरह का यूज़ कर नहीं पा रहे हैं। चाइना भी इतना ज़्यादा नहीं परचेज कर रहा है, क्योंकि चाइना में अगर हम देखें तो चाइना के जो रिफाइनर्स हैं उतने इतना ज़्यादा तेल नहीं परचेज किया है। मतलब कहा जाता है ना, देखा जाता है रशिया चाइना अपने आपस में बहुत पक्के दोस्त हैं, उस बेसिस पर भी चाइनीज़ रिफाइनर्स ने इतना ज़्यादा परचेज नहीं किया जितना इंडिया ने यहाँ पर परचेज किया हुआ है। हमने भी बहुत सारा क्रूड ऑयल इंपोर्ट किया है रशिया से, ये बात यहाँ पर मेंशन की जा रही है। अब कितने कितने बैरल्स परचेज किए हैं पर डे के हिसाब से, अगेन वो चीज़ें फिर से इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहो तो आप अपना टाइम वेस्ट कर सकते हो यहाँ से यहाँ तक पढ़कर, बट मैं कहूँगा डायरेक्टली पॉइंट पर आते हैं, है ना, क्योंकि मैं पढ़ चुका हूँ तो मैं आपको यहाँ पे बता सकता हूँ कि हाँ यार ये चीज़ें काम की नहीं है, काम का कुछ पढ़ना है तो फटाफट आओ, थोड़ा सा हम यहाँ पे क्रूड ऑयल के बारे में जानते हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों रिसेंटली आपको पता होगा कि रशिया ने अपने कच्चे तेल के प्राइस बढ़ा भी दिए थे। हुआ क्या था, जब रशिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट हुआ था तो उस दौरान तो रशिया ने डिस्काउंट में कच्चा तेल बेचा, तो हमने डिस्काउंट में तो बहुत सारा परचेज किया, लेकिन बीच में ये प्राइस बढ़ाए भी, बीच में उन्होंने प्राइस एकदम से इंक्रीज कर दिए, लेकिन उसके बावजूद भी हमें यहाँ पर खरीदना पड़ा, हमने खरीदा। तो अगर यहाँ पे मान लो कच्चे तेल का दाम बढ़ जाता है इंटरनेशनल लेवल पर और इंडिया में भी कच्चे तेल का दाम बढ़ जाता है, तो इंडिया में असर क्या होगा, आपको पता है इसके बारे में? चलिए मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ कि जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस हैं ये कैसे भारत के ऊपर इंपैक्ट डाल सकते हैं। पहला इंपैक्ट आता है करंट अकाउंट डेफिसिट का। अगर मान लो इन ऑयल के प्राइसेस बढ़ जाते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं, तो इससे क्या होगा, देश का इंपोर्ट बिल बढ़ जाएगा। सिंपल सी बात है यार, है ना। अरे जो चीज़ पहले दस रुपए की मिल रही थी अब वो मार्केट में पंद्रह रुपए की मिल रही है, तो पहले हम वो खरीदने के लिए दस रुपए खर्च कर रहे थे, अब वही चीज़ खरीदने के लिए पंद्रह रुपए खर्च कर रहे हैं, तो पैसा अब ज़्यादा जा रहा है, नहीं जा रहा है। तो हमने जो इंपोर्ट किया उसका बिल पहले ये आ रहा था, अब बिल और ज़्यादा आएगा नहीं आएगा, सिंपल सी बात है। तो इससे क्या होगा, अगर ऑयल प्राइसेस बढ़ेंगे तो इससे देश का इंपोर्ट बिल बढ़ेगा, इंपोर्ट बिल बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं हमारा जो ट्रेड बैलेंस है वो ख़राब हो जाएगा, जिसके अंदर हमारा एक्सपोर्ट कम हो रहा होगा, इंपोर्ट ज़्यादा हो रहा होगा, और इंपोर्ट ज़्यादा होगा मतलब हमारा ट्रेड डेफिसिट देखने को मिल रहा है, व्यापार में काफ़ी बड़ा घाटा हम फेस कर रहे हैं।
तो पहला तो यहाँ पर यह इंपैक्ट पड़ेगा। दूसरा इंपैक्ट क्या पड़ सकता है? इन्फ्लेशन यानी महंगाई। सिंपल सी बात है यार, देखो जो कच्चा तेल है अगर इसके प्राइस इंक्रीज होते हैं तो इससे एक इन्फ्लेशनरी प्रेशर पड़ता हुआ नजर आएगा। एक प्रेशर यहाँ पर जो है आ, सरकारों के ऊपर भी पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों इंटरनेशनल लेवल पर अगर ये कच्चे तेल के दाम बढ़ते हैं तो सरकार जब खरीदेगी उसको, क्योंकि गवर्नमेंट भी टैक्स लगाती है, तो गवर्नमेंट का टैक्स भी लग जाएगा, तो वो चीज़ें ऑलरेडी इंडिया में आकर महंगी हो जाएंगी। तीसरा इंपैक्ट पड़ेगा फिस्कल हेल्थ के ऊपर में। अगर ऑयल प्राइसेस बढ़ेंगे और बढ़ते रहेंगे तो इससे सरकार को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। कहोगे कैसे? क्योंकि गवर्नमेंट भी बाहर से परचेस कर रही है और आपको पता है कि जो गवर्नमेंट टैक्स लगाती है कच्चे तेल के ऊपर में, वो अलग अलग टैक्स लगते हैं। यानी केंद्र सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट अलग टैक्स लगाती है और जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है वो अलग टैक्स लगाती है। इस वजह से आपने देखा होगा कई सारे राज्यों में अलग अलग प्राइसेस होते हैं तेल के, है ना। किसी राज्य में कुछ और प्राइस है, किसी राज्य में कुछ और प्राइस है। तो अगर ये प्राइसेस बढ़ते रहेंगे, सरकार को महंगा खरीदना पड़ेगा, तो वो ज़्यादा महंगा नहीं बेच सकते देश में। अदरवाइज आपको पता है तेल की वजह से, तेल के प्राइसेस की वजह से गवर्नमेंट पलट जाती है। तो उनको क्या करना पड़ेगा, अपना जो टैक्स वो ले रहे थे पहले, वो टैक्स कट डाउन करना पड़ेगा। और टैक्स अगर काटेंगे तो इससे गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू है वो जनरेट नहीं हो पाएगा, और रेवेन्यू जनरेट नहीं हो पाएगा तो वो डेवलपमेंट के ऊपर, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर वो पर्टिकुलर जो अमाउंट है वो नहीं खर्च कर पाएंगे। आई होप आपको ये समझ में आ गया। फिर एक और इंपैक्ट पड़ेगा, वह है इकोनॉमिक रिकवरी। अगर यहाँ पर तेल के प्राइसेस बढ़ते हैं तो इससे दुनिया भर के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा। इंडिया भी यहाँ पर कहीं ना कहीं एक डिसएडवांटेज वाली कैटेगरी में आ जाएगा। हमें भी inflation, trade deficit, import bill, ये सब कुछ फेस करना पड़ेगा। ये सारी दिक्कतें एक साथ पड़ेंगी तो इससे इकोनॉमिक रिकवरी स्लो हो जाएगी या नहीं हो जाएगी? भाई हो जाएगी, ये तो लॉजिकल है। चलिए, ये तो हो गई बात कैसे इंपैक्ट पड़ेगा। अब थोड़ा सा डिटेल्स में आते हैं, यानी ये तो हमने थोड़ा सा एनालिसिस बेसिस पर बात कर ली, आपसे मेंस में या इंटरव्यू में पूछा जाए तो आप उसको बता सकते हो। अब आते हैं प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, थोड़े से फैक्ट्स जानते हैं। दोस्तों जो कच्चा तेल हम इतनी देर से बोल, बोल रहे हैं, क्रूड ऑयल क्रूड ऑयल बोल रहे हैं, आपको पता है क्रूड ऑयल दो प्रकार के होते हैं। एक होता है ब्रेंट क्रूड ऑयल और दूसरा होता है डब्ल्यू टी आई। जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है दोस्तों, ये कहाँ से आता है? ये आता है हमारे नॉर्थ सी से, स्पेशली जो हमारी ऑयल फील्ड्स है नॉर्थ सी के अंदर में, वहां से। ठीक है, तो ऊपर नॉर्थ लंदन वाले रीजन से यहाँ पर ब्रेंट क्रूड ऑयल ये वाला कच्चा तेल निकाला जाता है। और जो दूसरा डब्ल्यू टी आई को बोलते हैं वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट। और ये जो डब्ल्यू टी आई वाला कच्चा तेल है दोस्तों, ये स्पेशली यूएस से आता है। यूएस की जो ऑयल फील्ड्स हैं, टेक्सास, लुइसियाना, नॉर्थ डकोटा, वहां से यहाँ पर ये तेल निकाला जाता है। तो फर्क ध्यान रखिएगा, ब्रेंट क्रूड ऑयल और W T I. Brent crude oil कहाँ से ओरिजिनेट होता है? हमारी जो नॉर्थ सी में ऑयल फील्ड्स प्रेजेंट है वहां से।
अच्छा, सवाल यह है दोनों तेलों में फ़र्क क्या है? लाइट और स्वीटनेस का फ़र्क है दोस्तों। जो दोनों कच्चे तेल हैं ये दोनों के दोनों काफ़ी लाइट हैं, लेकिन जो ब्रेंट वाला है इसकी एपीआई ग्रेविटी ज़्यादा है, है ना, इसकी एपीआई ग्रेविटी ज़्यादा है, जिस वजह से जो डब्ल्यूटीआई है वो यहाँ पर ज़्यादा लाइटर माना जाता है। एपीआई ग्रेविटी एक प्रकार का एक ऐसा इंडिकेटर है जिसको बोलते हैं अमेरिकन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट, जो हमें ये बताता है उस तेल के अंदर कितना गाढ़ापन, उसकी डेंसिटी कितनी ज़्यादा है। प्लस डब्ल्यूटीआई वाला जो है, अमेरिका वाला जो तेल है दोस्तों, इसमें सल्फर कंटेंट थोड़ा सा कम होता है, जबकि जो ब्रेंट वाला है जो नॉर्थ सी से निकाल रहे हैं उसमें सल्फर कंटेंट ज़्यादा होता है। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब आगे आते हैं, प्राइसेस की बात करेंगे तो इंडिया जो ज़्यादातर इंपोर्ट करता है वो ब्रेंट वाला इंपोर्ट करता है। भारत में कौन सा तेल आता है? ब्रेंट वाला, ध्यान रखिएगा। और जो डब्ल्यूटीआई वाला वो हम इतना परचेज करते भी नहीं है। रीज़न है डब्ल्यूटीआई वाला महंगा पड़ेगा, क्योंकि जो ब्रेंट वाला कच्चे तेल है वो सीधा समुद्र से निकाला जा रहा है, निकाल कर सीधा जहाज में डाल देंगे और वो आ जाएगा। लेकिन जो डब्ल्यूटीआई वाला है दोस्तों वो यहाँ पर आसपास के लैंड लॉक एरिया से निकाला जा रहा है, वहाँ से निकाल कर उसको ट्रांसपोर्ट करके बंदरगाह तक पहुंचाया जाएगा, फिर जहाज में लोड किया जाएगा, फिर शिपिंग की जाएगी। तो जो कॉस्ट ऑफ शिपिंग है वो यहाँ पर इंक्रीज हो जाती है, जिस चक्कर में हम आज भी ब्रेंट वाला ज़्यादातर यूज़ करते हैं। क्लियर हो गया दोस्तों। और आपको पता है हमने लगातार यहाँ पे कच्चे तेल की बात की है, और जब भी इंटरनेशनल लेवल पर इन कच्चे तेल की क्वांटिटी को मेजर करते हैं तो आपको पता होगा हमेशा एक वर्ड यूज़ किया जाता है बैरल, है ना। यहाँ पे आप देख पाओगे इस पूरे आर्टिकल में देखोगे तो कम से कम 8-10 बार बैरल वर्ड यूज हो चुका है। बैरल मतलब क्या होता है? देखो दोस्तों, बैरल एक तरीके से मेजरमेंट है। एक बैरल में लगभग 159 लीटर्स होता है। तो जब भी बात करते हैं ना इतने बैरल्स जो तेल है वो प्रोड्यूस किया जा रहा है, इतने बैरल तेल खरीद रहा है कोई देश, यानी एक बैरल में 159 लीटर होते हैं, उसके हिसाब से आप टोटल जो वैल्यू है वो निकाल सकते हैं। क्लियर? चलिए, इतना कुछ मैं क्यों बता रहा हूँ, रीज़न यह है UPSC ने बहुत क्वेश्चंस पूछे हैं। 2011 में यहाँ पर आपके सामने एक सवाल है। सवाल यह था कि ग्लोबल ऑयल प्राइसेस के कॉन्टेक्स्ट में जो ब्रेंट वाला क्रूड ऑयल है यह काफ़ी न्यूज़ में देखने को मिल रहा है। तो ब्रेंट क्रूड ऑयल को लेकर आपके सामने तीन स्टेटमेंट्स हैं, बताओ इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है ये एक प्रकार का कच्चा तेल ही है। सही बात है यार, इसमें क्या है, इसमें कोई फर्क ही नहीं है, हाँ क्रूड ऑयल है, उसी का एक क्लासिफिकेशन है। दूसरा, जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है ये नॉर्थ सी से निकाला जाता है। हाँ ये भी सही है, कहोगे अभी तो आपने बताया था डब्ल्यू टी I U S A से लेते हैं, जो नॉर्थ सी से है स्पेशली वहां से ब्रेंट क्रूड ऑयल निकाला जाता है। तीसरा, ब्रेंट में सल्फर प्रेजेंट नहीं होता, ये स्टेटमेंट गलत है। अभी हमने देखा था कि जो डब्ल्यू टी I है दोस्तों यहाँ पे, उसमें सल्फर जो है कम होता है as compare to the Brent crude oil. तो ब्रेंट में सल्फर तो और ज़्यादा ही होता है डब्ल्यू टी I के कंपैरिजन में। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, option number 1 and 2 only, यानी बी आपका सही आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन, साल 2008 में एक इंटरेस्टिंग सा और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन ये था, how much is one barrel of oil approximately equal to.
एक बैरल के अंदर बताओ कितना होता है? तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी 159 लीटर्स, अभी आपको यहाँ पर बता दिया। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अब दोस्तों पहले हम अपने एडिटोरियल्स को कवर करेंगे। आज के न्यूज़पेपर में वैसे तो तीन एडिटोरियल हैं, तीनों में से केवल दो एडिटोरियल इंपॉर्टेंट हैं। एक रिपीटेड आर्टिकल है तो वहां पर आपने टाइम वेस्ट नहीं करना है। डायरेक्टली आपको बताता हूं, एक एडिटोरियल तो ये वाला काम का है और दूसरा वाला आपका the wrong way of fight inequality, ये काम का है। चलिए समझते हैं यहाँ पर क्या है कहना। ये वाला जो एडिटोरियल है, ये यहाँ पर राइटर हैं अपूर्वा, इन्होंने ये आर्टिकल को लिखा और ये बात करती हैं कि animal protection bill that must be moved in June. अभी आपको पता है इलेक्शन चल रहे हैं, 4 जून को पता चलेगा कौन अपनी सरकार बना रहा है। तो गवर्नमेंट बनने के बाद में, एक नई गवर्नमेंट बनने के बाद में उन्हें एनिमल प्रोटेक्शन बिल के ऊपर में थोड़ा ज़्यादा स्पेशल फोकस करना चाहिए, वो राइटर ने यहाँ पर मेंशन किया है। ऐसा क्यों और क्या है इनके कहने, आओ मैं आपको बताता हूँ। ये जो राइटर ये बोलती हैं कि दुनिया भर में अलग अलग देश जो एनिमल क्रुएल्टी को जो लॉज हैं वो रिफॉर्म कर रहे हैं। यानी कि आपको पता है कई सारी जगह पर जो एनिमल्स हैं उनके ऊपर में क्रुएल्टी यानी निर्दयता दिखाई जा रही है। उस निर्दयता को रोकने के लिए दोस्तों एनिमल क्रुएल्टी के अगेंस्ट में लॉज लेकर आए जाते हैं, कानून लेकर आए जाते हैं, जो इंडिया के पास में भी है लेकिन बहुत पुराना है। 1960 का कानून है जिसका नाम है prevention of cruelty to animals act, पता होगा। तो एनिमल्स के ऊपर अत्याचार रोकने के लिए लॉज हैं। तो राइटर बोलती हैं हाल ही में जो क्रोएशिया नाम का एक देश है उनने बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट पेनल्टीज लगाई। पेनल्टीज मतलब कि अगर कोई व्यक्ति इस तरीके का कोई अत्याचार करता है तो उसको बहुत सारा भुगतान करना पड़ेगा, जिससे एनिमल्स के ऊपर अत्याचार होना बंद हो जाएगा। तो क्रोएशिया ये काम कर चुका है, वो यहाँ पर इस पर्टिकुलर एक्ट को लेकर आ चुके हैं, जिससे एनिमल्स एब्यूजिंग वगैरह या एनिमल्स की जो सफरिंग्स हैं या उनको अननेसेसरी जो पेन दिया जा रहा है वो रोका जा सकेगा। अब राइटर बोलती हैं चलो ये तो हो रहा है दुनिया के बाहर, एट द सेम टाइम अगर हम इंडिया में बात करेंगे तो हाल ही में एक बड़ा इंसिडेंट नजर आया। इंसिडेंट ये था कि एक कम्युनिटी डॉग को यहाँ पर मार दिया गया एक इंसान के थ्रू। एक रेसिडेंट था, एक हाउसिंग सोसाइटी के व्यक्ति थे मुंबई के अंदर में, उन्होंने यहाँ पर एक डॉग को मार दिया और डॉग को मार दिया। उसके बाद लोगों ने यहाँ पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डिमांड की जस्टिस फॉर जय करके कि उस डॉग के लिए यहाँ पर एक न्याय दिया जाए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर तमाम ये सर्कुलेट हुआ। लोगों ने यहाँ पर कह सकते हो कैंडल लाइट्स की डिमांड की कि भाई यहाँ पर जो व्यक्ति है उसके अगेंस्ट में स्ट्रॉन्ग एक्शंस लेने चाहिए। लेकिन राइटर बोलती हैं क्या स्ट्रॉन्ग एक्शंस लिए जाएंगे? नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे पास में जो लॉज प्रेजेंट हैं दोस्तों एनिमल्स के ऊपर क्रुएल्टी को रोकने के लिए, वो लॉज इतने स्ट्रांग नहीं हैं। वही राइटर ने बोला है। ये बोलती हैं साल ब साल अगर हम देखें तो बहुत बार डिस्कस किया गया कि भाई जो हमारे पास में preventive prevention of cruelty to animals act है, वो एक्ट के अंदर में कई सारी दिक्कतें हैं, वो एक्ट प्रॉपर वर्क नहीं करता है, इफेक्टिव नहीं है।
क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे कि अलग-अलग प्रकार की जो क्रुएल्टी हो रही है एनिमल्स के प्रति, उसको कहीं ना कहीं क्रिमिनलाइज करा जाएगा किसी एक्ट के माध्यम से, उसको अपराध मान के उस व्यक्ति को सजा दी जाएगी। लेकिन कई बार इतने बड़े-बड़े अपराध हो गए हैं, किसी के ऊपर कोई पर्टिकुलर ट्रायल तक नहीं चला। बस होता क्या, अगर कोई व्यक्ति फंसता भी है तो उसके ऊपर में छोटी-मोटी पेनल्टी चार्ज कर दी जाती है और उसी छोटी पेनल्टी को वो पे करके आराम से खुशी-खुशी वहां से निकल जाता है। राइटर यहाँ पर बोलती हैं कि इस मुद्दे को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उठाने की ज़रूरत है। अगर हम पनिशमेंट की थ्योरीज को देखें तो जो पीसीए एक्ट है दोस्तों, ये इनफेक्टिव है, यानी जो हमारे पास में लॉज ऑलरेडी प्रेजेंट है ये काम का नहीं है जब बात आती है पनिशमेंट की। और जब लॉ है आपके पास में उसमें पनिशमेंट नहीं है तो उस लॉ का कोई फ़ायदा भी नहीं है। तो उसी को लेकर ये डिमांड करती हैं कि जो हमारे पास में ये पर्टिकुलर एक्ट्स हैं उसमें बदलाव होना चाहिए या नया लॉ लेकर आओ। जो नई गवर्नमेंट है उससे गुहार है वो नया लॉ लेकर आए जो कि क्रुएल्टी टुवर्ड्स एनिमल्स को रोकेगी। अब राइटर का कहना यह है कि जो हमारे पास में लॉ प्रेजेंट है उसमें कह सकते हो कि जो अपराध दिया गया है, अगर किसी जानवर को मार भी दिया है तो वो बेलेबल ऑफेंस है, भाई बेल पे छूट कर आ जाएगा इंसान या फाइन छोटा मोटा पे करके बाहर आ जाएगा। तो उनका कहना यह है कि जो पीसीए एक्ट है ये फेल हो चुका है। सबसे पहले इसके अंदर जो अपराध हो रहे हैं वो बेलेबल हैं। एक इंसान जो यहाँ पे मुजरिम साबित हुआ है, जिसने यहाँ पर किसी जानवर को मारा है, वो आराम से बेल ले सकता है पुलिस से और निकल सकता है। प्लस ये जो ऑफेंस है इनको नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस के तौर पर रखा गया है। इसका मतलब अगर कोई अपराध करता भी है तो जो पुलिस वाला है वो एकदम से एफआईआर रजिस्टर नहीं कर सकता, ना ही वो इस मामले में तहकीकात कर सकता, ठीक है, क्योंकि इसके लिए परमिशन लेनी पड़ेगी कॉम्पिटेंट कोर्ट से, उसके बाद ही काम होगा। तो ये इस प्रकार की चीज़ें हैं। तो अगेन फिर भी ये एक्ट और बेकार हो गया है। फिर राइटर का कहना यह है कि कई बार ये फाइन वगैरह मांग लेते हैं और कई कई बार कई सारे केस में दस रुपये फाइन मांगा गया है, क्योंकि ये जो एक्ट है वो बहुत पुराना है। एटीज़, नाइनटी, एटीन नाइनटी, नाइनटीन सिक्सटी का जो पुराना लॉ है दोस्तों, ये इतना ज़्यादा पुराना है कि इसमें जो फाइन है वो दस रुपये कम से कम, एज लो एज दस रुपये कई सारे केसेस में लिया गया है। तो एक इंसान ने अगर यहाँ पर इस प्रकार का हरकत की है तो वो जाएगा, दस रुपये फाइन भर के आ जाएगा। तो अगेन ये लॉ वर्किंग नहीं है। राइटर बोलती हैं तीसरा कि जो ये लॉ है दोस्तों, अगर आप इसको देखते हो तो यहाँ पे जो इश्यूज हैं, इश्यूज बढ़े हैं, जो एक्यूज्ड व्यक्ति है उसके ऊपर में आप फाइन वगैरह या इम्प्रिजनमेंट वगैरह जो लगा रहे हो, यानी उसको सज़ा दे रहे हो और फाइन उसके ऊपर चार्ज कर रहे हो, ठीक है। मान लो कोई केस आया भी तो उसको आपने सज़ा दी, मान लो यहाँ पर जेल सुना दी और फाइन भी दिया, लेकिन आपको, आपने क्या किया, इस एक्ट के माध्यम से उसके अंदर दोनों में चॉइसेस दे दी। सामने वाला जो इंसान है उसको यहाँ पर चॉइस दी गई है कि भाई आप तो यहाँ पे या तो इम्प्रिजनमेंट फेस करोगे, जेल में जाओगे, या तो फाइन भरोगे, बताओ क्या करना है, ठीक है। चाहे क्रुएल्टी कितनी बड़ी हो या एनिमल को कितनी ब्रूटल तरीके से यहाँ पे मारा हो, वो यहाँ पर इसमें कोई केस नहीं है।
तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि इस लॉ में यही चीज़ जो है वो गड़बड़ी है, यही चीज़ छूट दे रही है जिससे यहाँ पर क्रुएल्टी टुवर्ड्स एनिमल्स बढ़ रहा है, ये इनका कहना है। तो ये जो पीसीए एक्ट दोस्तों ये इनफेक्टिव है किसी भी क्रिमिनल को पनिशमेंट देने में या कोई भी क्राइम को यहाँ पर उस क्राइम में एक जस्टिस देने के लिए यहाँ पर ये एक्ट फेल हो चुका है। आपने अगर जेल सुनाई है, थोड़ा इम्प्रिजनमेंट, सज़ा वगैरह है, तो उसमें आपने फ़ाइन के साथ में चॉइस दे दिया है, ठीक है, कि आपकी मर्जी है आप क्या करना चाहते हो। और फ़ाइन लो से लो अगर आप देखोगे तो दस रुपये का फ़ाइन भी यहाँ पर चार्ज कर लिया जाता है। तो उसी को लेकर राइटर ये बोलती हैं कि नवंबर 2022 की बात है, जो एक प्रॉपर ड्राफ्ट था इस prevention of cruelty towards animals को लेकर यहाँ पर जो पूरी तरह से लॉ है इसके अंदर अमेंडमेंट करने की बात की गई। इस पूरे ड्राफ्ट को पब्लिश भी किया गया हमारी डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री की साइट से, लेकिन इतना ज़्यादा लोगों ने सपोर्ट भी किया इस ड्राफ्ट बिल को, उसके बावजूद भी यहाँ पर पार्लियामेंट में इसको टेबल नहीं किया गया। समझ गए? इस ड्राफ्ट बिल में कई सारे इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स किए गए थे। जो हमारा 1960 का पुराना वाला लॉ है उसी में बदलाव करके एक नया लॉ लाने की बात की गई थी, ठीक है। अच्छी खासी जो पनिशमेंट की पेनल्टी है वो भी चार्ज की जा रही थी अलग अलग प्रकार के ऑफेंस से। एक नया कॉग्निजेबल ऑफेंस ऐड कर दिया गया था कि भाई जो पुलिस वाला है वो एफआईआर भी फायर एफआईआर जो है वो भी यहाँ पर चार्ज कर सकता है उसके ऊपर में। तो ये सारी चीज़ें लाई गई थी, एक बड़े इंप्रूवमेंट्स हो रहे थे, लेकिन हुआ क्या, एट द लास्ट वो जो बिल है वो यहाँ पे पार्लियामेंट में टेबल ही नहीं किया गया, लाया ही नहीं गया। इस चक्कर में कह सकते हो वो जो ड्राफ्ट बिल था वो कहीं ना कहीं बेकार रह गया। तो राइटर का टारगेट यही है कि उसी ड्राफ्ट बिल को कहीं ना कहीं जल्दी से एक लॉ बनाना हमारे लिए ज़रूरी है। अगर हम इसको लॉ बनाते हैं तो ये जो एक्सट्रीम क्रुएल्टी है दोस्तों इसको हम काउंटर कर सकते हैं, कर, कर सकेंगे टुवर्ड्स एनिमल्स। फिर ये बोलती हैं ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, हमें रिकग्नाइज़ करना है कि भाई ये जो ड्राफ्ट बिल है दोस्तों ये एक बड़ा स्टेप हो सकता है, है ना। ये जो ड्राफ्ट बिल है एक कह सकते हो नया इनिशिएटिव हो सकता है जो इंडिया लेकर आएगा, जिसकी चर्चाएं दुनिया भर में होंगी, दुनिया भर की जो कंट्रीज़ है वो भी यहाँ पर कह सकते हो उसको इम्प्लीमेंट करेंगी। जहाँ पर बात की जाएगी हाँ इंडिया ने जो क्रुएल्टी टुवर्ड्स एनिमल्स है उसको रोकने के लिए क्या क्या किया है, समझ गए। तो इंडिया को यहाँ पर एक एग्जाम्पल सेट करना है पूरे दुनिया के लिए, और वो एग्जाम्पल सेट करने के लिए जो ये ड्राफ्ट है वो यहाँ पर हमें पास करना ज़रूरी है। और जब भी नई गवर्नमेंट आती है जून में तो ये कहीं ना कहीं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बननी चाहिए कि पुराने वाले एक्ट में अमेंडमेंट्स करें और अमेंडमेंट्स करने के बाद में फाइनली इसको इम्प्लीमेंट करने का काम करें, समझ गए। तो ये था हमारा ओवरऑल न्यूज़ आर्टिकल एडिटोरियल। उसके बाद आज के हमारे न्यूज़पेपर में एक और आर्टिकल प्रेजेंट है, वो ये वाला है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये जो आर्टिकल था आज के अखबार में पेज नंबर सिक्स पर प्रेजेंट है, जिसको आप जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के साथ में लिंक कर पाओगे। तो बात हो रही है जो इलेक्शन कमीशन है उनसे सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में ये बोला था कि भाई यहाँ पर आप क्या करोगे, जो सब सुप्रीम कोर्ट ने कुछ सजेशन वगैरह दिए हैं इलेक्शन कमीशन को, और वो सजेशन क्या है कि इसमें सुधार किया जाए वीवीपैट के अंदर में, है ना, थोड़ा बहुत सुधार किया जाए, जो चिप है उसको आप लंबे समय तक रखोगे पैंतालीस दिन तक। तो ये पूरा आर्टिकल कवर किया गया है।
तो आपने दोस्तों यहाँ पर कह सकते हो कि परसों वाला वीडियो ओपन करना है, उसमें ही बहुत डिटेल से मैंने पूरा का पूरा आर्टिकल एक्सप्लेन कर रखा है, थंबनेल लगा हुआ होगा। परसों या परसों से पहले वाला वीडियो आप प्लीज़ ओपन कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट का थंबनेल भी लगा रखा है, ईवीएम वीवीपैट का पूरा का पूरा आर्टिकल मैंने डिस्कस किया हुआ है, तो वहाँ से आप इसको पढ़ सकते हो। बाकी एक और एडिटोरियल है, इस एडिटोरियल को हम लोग थोड़ा सा कल डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो हमारा कह सकते हो इनइक्वालिटी है, स्पेशली यहाँ पर फिस्कल इश्यूज़ को लेकर, उसको लेकर राइटर ने यहाँ पर चर्चा की है। वो ये बात करते हैं, जैसे हम कई बार बोलते हैं ना, जो हाई इनकम अर्नर्स, जिनकी बहुत पैसा जिनके पास में, जो रिचर हैं, उनके ऊपर ज़्यादा टैक्स लगाया जाए, है ना, उनका पैसा निकाला जाए, तो राइटर उसमें बिलीव नहीं करते। राइटर का कहना यहाँ पर यह है कि हमें जो ज़रूरत है वो हाई इनकम अर्नर्स के ऊपर हाई टैक्स लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो इंडिया के पुअर लोग हैं, जो गरीब वाले कैटेगरी में अभी आ रहे हैं, उनके लिए इकोनॉमिक फ्रीडम लाने की ज़रूरत है, उनको स्किल्स प्रोवाइड करवाने की ज़रूरत है, उनके लिए चीज़ों को और ओपन करने की ज़रूरत है, प्रॉपर एजुकेशन प्रोवाइड करवाने की ज़रूरत है, जिससे कि वो उन अमीरों के साथ में कम्पीट कर सकें, ठीक है, कम्पीट कर सके, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ज़्यादा रेलिवेंट ऑप्शन है, वो यहाँ पर राइटर ने बोला। वैसे मैंने <laughs> ओवरऑल यहाँ पर जो एक ओवरव्यू है, जो इस पूरे आर्टिकल का क्रक्स है, वो मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। आप आर्टिकल पढ़ोगे तो उसमें यही बोला गया है, साल 2022 में जो टॉप 1% है भारत की आबादी, टॉप 1% इंडियन की जो पॉपुलेशन है, वो 40% वेल्थ, जो टोटल वेल्थ है उसको यहाँ पर होल्ड करके बैठे हैं। बाकी यहाँ पर जो लोग हैं उनके पास में ज़्यादा वेल्थ नहीं है, वो यहाँ पर उन्होंने एक्सप्लेन किया। कुछ नंबर्स डिफाइन करे हैं, भाई इसकी इतनी वेल्थ है, इसकी इतनी वेल्थ है, एवरेज वेल्थ इस हिसाब से है, वो यहाँ पर डिफाइन करा है। फिर वो ये बोलते हैं कि मेरा मानना है, यानी राइटर का मानना है, राइटर ये बोलते हैं कि उनका मानना है कि जो हाई इनकम अर्नर्स हैं उन पर हाई टैक्स ना लगाया जाए, इससे अच्छा यहाँ पर यह है कि जो पुअर पीपल उनको अपॉर्चुनिटीज़ दी जाए, है ना। हर एक कैटेगरी में सभी लोग हैं, हर एक प्रोफेशन में लोग व्यक्ति यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। उस प्रोफेशन में एक व्यक्ति बहुत ऊपर है, बहुत ज़्यादा कमा रहा है, और दूसरा यहाँ पे बहुत कम कमा रहा है। डिफ्रेंसिएशन है स्किल्स का, डिफ्रेंसिएशन उनको फैसिलिटीज़ क्या नहीं मिली है, तो गवर्नमेंट को यहाँ पर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवानी चाहिए। एक अच्छी एजुकेशन यहाँ पर देना ज़रूरी है, स्किल्स प्रोग्राम यहाँ पर स्टार्ट करना ज़रूरी है, जिससे यहाँ पर वो जो पुअर पीपल है उसको हम इस तरीके से बना दें, उसकी एबिलिटीज़ ऐसी हो जाएं कि वो उस रिचर वाले इंसान के साथ में कम्पीट कर सके, वो यहाँ पर राइटर ने मेंशन किया है। खैर कल मैं आपको थोड़ा सा डिटेल से बताऊंगा, बट अभी मैंने एक ओवरव्यू दिया है तो इसको आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। बाकी आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। 2021 का क्वेश्चन था कि नेशनल लेवल पर कौन सा मंत्रालय है जो कि कह सकते हो कि इंश्योर करता है इस वाले एक्ट को लागू करने में, इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करने में। तो उसका सही उत्तर है option number D, ministry of tribal affairs. ठीक है, चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।